हेलो स्टुडेंट्स वैलकिम टू दे क्लास आज का हमारा टोपिक रहेगा डेटा स्ट्रक्चर तो डेटा स्ट्रक्चर में हम यह देखेंगे कि डेटा क्या है data structure क्या है किस तरह से data structure create किया जाता है और data पर कौन कौन से operation perform किये जाते है तो चलिए start करते है सबसे पहले आता है data data क्या है आपने बहुत बार सुना है कि हम computer में data दे रहे हैं हम computer में input दे रहे हैं computer क्या कर रहा है data को ले रहा है उसको process कर रहा है result दे रहा है ये term हमने बहुत बार use की है कि data हम computer को देते हैं तो data है क्या तो जो data word है वो datum word का plural होता है datum word singular है और data क्या है उसका plural होता है तो data हम किसको बोलेंगे जो भी raw facts होते है जो plain text होता है जो simple हमारे पास data है उसको हम data बोलते है जिसका जरूरी नहीं है कोई meaning हो वो meaningful नहीं होता और इसलिए वो इतना useful भी नहीं होता तो जो raw facts है उसको data बोला गया है अगर आपको simple कह दे कि 20, 30, 40 या कोई number लिख देते हैं तो वो data है आप कह सकते हो कि हाँ ये data है बट आपको ये नहीं पता कि ये data है किस काम का क्योंकि आपको वहाँ पे उस data के attribute नहीं पता कि ये 20 है क्या चीज़ तो जो raw facts है उनको क्या बोला गया data बोला गया तो data कुछ भी हो सकता है character में भी हो सकता है text भी हो सकता है number भी हो सकता है कोई picture हो सकती है कोई graphics हो सकता है sound हो सकती है video हो सकती है तो data जरूरी नहीं है कोई अक्सर ही हो डेटा कुछ भी हो सकता है नेक्स्ट है कि जब डेटा नेचरल फॉर्म में होता है तो structured and organized नहीं होता डेटा simple है हमारे पास उसको organized अभी तक नहीं किया गया है तो वो किसी काम का नहीं है चाहे उसको computer यूज़ कर रहा हो अगर data organized नहीं है तो वो काम का नहीं है क्योंकि अगर हमें simply कहा जाए कि 100 तो हमें थोड़े ना पता है कि वो 100 है क्या लेकिन हम उस data का use तो नहीं कर पा रहे हैं न क्या काम का है जब हमें उस data के बारे में कुछ पता ही नहीं है कि यह है क्या उसका attribute हमें नहीं पता simple हमें पता है कि 100 हमें बताया गया है कि जो data है वो 100 है तो उसके बारे में हमें नहीं पता तो वो data किसी काम का नहीं है data अपने row form में किसी काम का नहीं होता यह तो हमने देख लिया कि data जब row form में होता है वो किसी काम का नहीं होता लेकिन जब उसी डेटा को प्रोसेस कर दिया जाए उसी डेटा को जब प्रोसेस कर दिया जाए तो वो meaningful बन जाता है तो after processing वो डेटा क्या कहलाएगा information और information तो हमेशा काम क्यों होती है जो डेटा है वो तो raw facts है लेकिन जब उस डेटा को प्रोसेस कर दिया तो वो meaningful बन गया और उसका बोला गया information तो यह जो diagram बनाया हुए छोटा सा इसमें यही बात बताई हुई है कि जो डेटा है वो after processing information बन गया फिर एक example है कि यदि किसी class में जो students उनके marks दिये हुए है रोलंबर लिखे हुए है age लिखी हुई है उनके ranks लिखे हुए है तो वो जो सारा एक database बनाया हुए है उसमें जो है उसको हम डेटा बोलेंगे कि यहाँ यह data है लेकिन अगर यह कहा जाए कि जो best 5 student है उनका result चाहिए उनके math के marks चाहिए तो अब क्या करना पड़ेगा उस data को organize करना पड़ेगा उस data को process करना पड़ेगा तभी हमारे पास result आएगा कि top के 5 students कौन से है है ना तो उन students में से हमें 5 students को select करने के लिए उस data को organize करना पड़ेगा process करना पड़ेगा तभी हमारे पास result में वो 5 student आएंगे तो जो 5 student आए after processing उसको क्या बुला गया information तो अब जो 5 students का जो result आ रहा है हमारे सामने वो क्या हो जाएगा information information में जैसी कि student के roll number हो गया और student के math के marks पूछे गया थे तो math के marks बता दिये roll number 1 के 99 है 2 के 85 है, 3 के 84 है 4 के 82 है, 5 के 80 है तो ये क्या बन गई एक information बन गई है ये अपने attribute के साथ है कि roll number 1 है और math के marks 99 है तो next आता है हमारे सामने data structure क्या होता है data को विवस्थित करने के लिए logical और गनितिये model को data structure कहा जाता है अब हमने ये देखा था कि data को structure करना बहुत जरूरी है, organize करना बहुत जरूरी है, नहीं तो वो data useful नहीं है तो उस data को organize करने के जो mathematical और logical model है, उनको क्या बोला गया data structure बोला गया data structure एक computer system में data को store और विवस्थित करने का एक तरीका है ताकि हम असानी से data का उपयोगे कर सकें तो data structure क्या है computer system में data को store कैसे करें, उसको विवस्थित मतलब organize कैसे करें तो उसी का एक method है, ताकि हम data को easily use कर पाएं तो जो data structure है, वो है organized data plus operation data को organize किया और कौन-कौन से operations जो है, उस पे लगाए गए तो ये था data structure उसके बाद आता है types of data structure data structure के परकार कौन-कौन से है सबसे पहले आता है primitive data structure उसके बाद आता है non-primitive data structure तो primitive data structure वो data structure होता है, जो predefined data type का use करता है जिसमें predefined data type use हो रहे हैं उसको बोला गया primitive data structure तो predefined data कौन-कौन से हैं हमारे पास, ये हमने पहले भी पढ़ चुके हैं, जब हमने C++ का basics देखा था, उसमें हमने देखा तक है predefined, जो हमारे पास basic data type है, वो कौन-कौन से हैं, जैसे integer है float है, double है character है, string है ये हमारे पास क्या थे predefined data type उसके बाद जो next आता है वो है non-primitive data structure तो non-primitive data structure में क्या होगा, derived data type यूज होंगे, इसमें predefined नहीं होंगे, इसमें कौन से होंगे derived data type यूज होंगे, तो उस data structure को कहा गया non-primitive data structure, इसमें दो परकार के होते हैं, ये linear और non-linear तो देखते हैं, linear क्या है और non-linear क्या है linear में आता है हमारे पास जो data item को एक रैकिक रूप में रखता है, sequence में रखता है, linear sequence में रखता है, वो होता है linear तो linear में है array, link list, stack और queue, और non-linear में आता है trees, graphs, tables, sets तो चलिए देखते हैं, linear data structure की definition linear data structure, linear data structure एक ऐसी data सरंचना है, जिसमें data item को रैकिक रूप मतलब linear sequence में store किया जाता है, और organize किया जाता है, संगरित किया जाता है, और विवस्थित किया जाता है जिसमें data item एक रेखा के रूप में एक दूसरे से जुड़े होते हैं, जो data है, वो sequence में होता है array, link list, stack और queue जो है, वो linear data structure के example होते हैं तो array में आपने देखा होगा, कि जो data होता है, वो बिल्कुल linear होता है, sequence में आता है non-linear data structure, non-linear data structure ऐसी data स्रंचना है, जिसमें data item को करम बत तरीके से विवस्थित नहीं किया जाता इसमें data item किसी अन्य data item से जुड़े हो सकते हैं, इसमें linear की तरह है, जो data है, वो करम बत तरीके में नहीं होता जो data items हैं, वो किसी दूसरे data items से जुड़े हो सकते हैं, जैसे कि trees हो गया, graphs है, tables है और sets है trees का example कैसे होता है, diagram ऐसी होता है न, फिर आगे इसकी branches होती है तो यह आता है non-linear data structure में, तो data structure कौन-कौन से थे, primitive और non-primitive और फिर आगे क्या था, non-primitive के example थे, दोनो टाइप थे, linear and non-linear next आता है कि जो data structure है, उस पे perform किये जाने वाले operations कौन-कौन से है कौन-कौन से operations data structure पर perform किये जाते है तो सबसे पहले आता है traversing traversing होता है कि जो भी आपके पास database है, जो आपके पास data की सरंचना है उसमें इन data को process करना, access करना, मतलब इन पर visit करना क्या बोला जाता है traversing मतलब इन data को process करना, access करना, मतलब इन पर visit करना, इन data तक पहुंचना क्या बोला गया traversing कि उसको traverse कर रहे है then आता है सरचिंग searching क्या होते है घूंडना तो जो data सरंचना है उसमें किसी data को search करना ki 5 को search कर रहे है 5 यहां पे है तो 5 को search करना है तो उसको searching बोला जाता है इसमें searching में क्या result आता है कि जो data की location होती है वो as a result हमारे सामने आती है इसलिए इसकी definition लिखा है कि data सरंचना में किसी record के स्थान को खोजना ही searching कहलाता है हम match तो वहाँ पे क्या करते हैं number करते हैं कि ये number कहाँ पे है लेकिन जब result हमारे सामने आता है तो result में उस number की location हमें प्राप्त होती है third है inserting inserting क्या होता है डालना insert करना means record में जो हमारे सामने डेटा सरंचना है उसमें कोई नया record डालना नया record जोडना क्या बोला गया inserting जो भी हमारे सामने डेटा बेस है डेटा सरंचना है उसमें नया record डालना inserting कहलाता है और किसी record को हटाना deleting कहा जाता है delete करना डिलीटिंग क्या होता है हटाना रिमूव करना तो डेटा सरंचना से किसी रिकोर्ड को हटाना डिलीटिंग कहा गया नेक्स्ट रहता है सॉर्टिंग सॉर्टिंग क्या होता है किसी एक करम में लगा देना सीक्वेंस में लगा देना जैसे आप पढ़ते हो कि आरोही करम है या अवरोही करम है मतलब ascending order है या फिर descending order है ascending order होता है बढ़ना पहले छोटा फिर उससे बढ़ा फिर उससे बढ़ा फिर last में सबसे बढ़ा merging, merging में होता है merge कर देना, मिला देना दो database अलग-अलग है उनको किसी तीसरे data में merge कर देना, मतलब एक file बना देना, पहले file अलग-अलग है उनको एक file में मिला देना ही क्या है merging तो आज के लिए बस इतना ही, I hope concept clear हो गया होगा अगर कोई doubt है तो आप फिर भी मुझे पूछ सकते हो चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजिए like and share करना मत भूलना और bell बटन को press करना भी मत भूलना ताकि आपको जो भी new videos डालू आपको notification मिलता रहे thanks for watching, have a happy life ऐसा ही पढ़ते रही और नस्क्राते रहेगे